हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? बढ़िया सब? आशा करता हूं कि सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं screen saver के बारे में। तो, तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि screen saver होता क्या है। तो दोस्तों screen saver लगाने का दो पर्पस होता है। ओके, चलिए सबसे पहले हम थोड़ा screen saver अप्लाई करके देख लेते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं कि screen saver लगाने का पर्पस क्या होता है। सबसे पहले हम screen saver अप्लाई करने के लिए दोस्तों डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा पर्सनलाइज का, इस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपका विंडोज खुल चुका है। एंड यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप बैकग्राउंड है, विंडोज कलर है, साउंड्स है, और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे लास्ट में राइट साइड में नीचे दोस्तों आपका लिखा हुआ है screen saver. ओके, आपको नॉर्मली इस screen saver के ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों, और screen saver का पॉपअप खुल के आपके सामने आ चुका है। ओके, ध्यान से देख सकते हैं इसी पॉपअप के दौरान हम screen saver अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे screen saver का एक जो ऑप्शन दिख रहा है, इसके नीचे लिखा हुआ है दोस्तों नन। नन मतलब क्या, अभी इस पीसी में screen saver अप्लाई नहीं किया गया है। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हैं। ड्रॉप ड्रॉप डाउन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहला जो ऑप्शन है वो थ्री डी टेक्स्ट का है, उसके बाद ब्लैंक है, उसके बाद बबल्स है, उसके बाद गूगल फोटोज स्क्रीन सेवर्स है, उसके बाद मैस्टिफी है, उसके बाद फोटोज है, और उसके बाद रिबॉन्स है दोस्तों। तो हम step by step line by line हम सबको एक एक करके देखते हैं। तो नन का मतलब क्या है दोस्तों कि मेरे को screen saver रखना ही नहीं है, तो हम नन पे क्लिक करके ओके कर देंगे, तो जो screen saver ऑलरेडी पहले से लगा भी हुआ होगा वो क्या होगा, हट जाएगा। सेकंड ऑप्शन में देखते हैं दोस्तों three D text. Three D text पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप डेमो के तौर पे देख सकते हो कि आपका टेक्स्ट ऐसा कुछ चलता हुआ स्क्रीन पे विजिबल दिख रहा होगा। ओके, तो जाहिर सी बात है कि जब हम थ्री डी टेक्स्ट में अप्लाई करेंगे अपने screen saver को, तो हम अपने अकॉर्डिंग कुछ टेक्स्ट को मूव करवाना चाहेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, यहाँ पे इसको हटा देंगे कस्टम टेक्स्ट पे। अब जो भी यहाँ पे रखना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं कि मेरे स्क्रीन पे वो मूवमेंट करे, आप उसको नॉर्मली यहाँ पे टाइप कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ कंप्यूटर। ओके दोस्तों, मैंने यहाँ पे कंप्यूटर टाइप कर लिया है। टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप फॉन्ट चूज कर सकते हैं कि किस फॉन्ट में आप चाहते हैं कि वो स्क्रीन पे आपके विजिबल हो। ओके, यहाँ पे मैंने एक इम्पैक्ट ले लिया है एंड यहाँ पे मैं थोड़ा बोल्ड ले लेता हूँ दोस्तों, यहाँ ओके पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पे देखिए रोटेशन टाइप में दोस्तों कि किस साइड से आप उसको, ये एक्चुअली अभी मैं दिखा नहीं सकता, अभी आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि मैं यहाँ पे स्पिन ले लिया हूँ। ओके, अब जब screen saver अप्लाई होगा दोस्तों स्क्रीन पे, उस समय हम देखेंगे कि स्पिन कैसे मूवमेंट करता है। ओके, अब यहाँ पे देखिए रेजुलेशन में हाई रख लेते हैं, साइज में नॉर्मल सही है इतना पे। एंड दोस्तों उसके घूमने का जो स्पीड है वो ज़्यादा फास्ट ना रख के नॉर्मल ही रखे, ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पे हम ओके पे करते हैं क्लिक, तो ध्यान से देख सकते हैं कि डेमो के तौर पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि कंप्यूटर स्पिन में नॉर्मल मूवमेंट कर रहा है, मतलब टर्न हो रहा है, ओनली टर्न के जैसा काम कर रहा है। वही अगर हम सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों स्पिन के जगह पे सीसा कर देंगे और ओके करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सीसा में क्या हो रहा है, इधर से उधर टेक्स्ट क्या कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है दोस्तों। तो आप इसी तरह यहाँ के सारे ऑप्शंस को आप चेक कर सकते हैं कि किस ऑप्शंस में आपका टेक्स्ट किस तरह मूवमेंट करता है। ओके दोस्तों, तो हम नॉर्मल स्पिन पे ही रखते हैं और यहाँ पे करते हैं ओके। ओके करने के बाद दोस्तों थोड़ी सी और हम हमारी सेटिंग्स से जो हमको करनी है तो थोड़ा सा चलिए सेटिंग्स करने से पहले यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ एक प्रीव्यू का ऑप्शन है। क्या आप देखना चाहते हैं कि आपका जो screen saver अप्लाई होगा आपके दिए हुए समय के बाद में वो कैसा परफॉर्म करेगा, कैसा दिखेगा। तो हम एक बार प्रीव्यू करके देख लेते हैं दोस्तों कि हमारा जो screen saver अप्लाई हुआ है वो कैसा दिखेगा। ये देखिए कुछ इस तरह आपको दिखेगा, आप देख सकते हैं आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे कि ऐसा कुछ डेमो के तौर पे दिखाया जा रहा है। ओके दोस्तों, चलिए तो हम क्या करते हैं, थोड़ा नीचे बढ़ते हैं और यहाँ पे ध्यान से देखिएगा वेट वन मिनट, आप इसके ऊपर वाले ऑप्शन से इसको जितना चाहे बढ़ा सकते हैं और जितना चाहे कम कर सकते हैं, बट मिनिमम वन ही मिनट है दोस्तों, आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या है, on resume display log on screen, मतलब क्या कह रहा है क्या कि अगर आप चाहते हैं कि एक मिनट तक ना ही आपका कीबोर्ड टच किया जा रहा है, ना ही आपका माउस टच किया जा रहा है, ना ही आपके कीबोर्ड से कोई बटन का यूज किया जा रहा है, तो ऑटोमेटिक एक मिनट के बाद screen saver अप्लाई हो जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं, हम एक मिनट तक वेट करते हैं। इसी वीडियो में हम रियल में एक मिनट तक वेट करेंगे दोस्तों और देखते हैं कि हमारा screen saver अप्लाई होता है या नहीं होता है। ओके दोस्तों, तो चलिए हम करते हैं अप्लाई पे क्लिक और यहाँ पे करते हैं ओके और हम इस विंडोज को करते हैं मिनिमाइज। और हम अप, अपने क्या किया, अब मैंने क्या किया, अपना हैंड कीबोर्ड और माउस से हटा लिया है। अब देखते हैं कि एक मिनट बाद हमारे स्क्रीन पे screen saver अप्लाई होता है या नहीं होता है। तब तक के लिए वीडियो पे बने रहिएगा। अब दोस्तों हम थोड़ा ये देखेंगे कि आखिरकार screen saver हम लगाते क्यों हैं। तो इसके लगाने का दो रीजन है दोस्तों। सबसे पहला रीजन है जो गो ग्रीन से रिलेटेड है। तो दोस्तों अभी आपने देखा कि एक मिनट होने के बाद जो मेरा टॉपिक था कंप्यूटर जो मैंने टाइप किया था वो हमारे स्क्रीन पे आ चुका था। अब थोड़ा हम लोग ये देखते हैं दोस्तों कि आखिरकार screen saver अप्लाई करना क्यों जरूरी है या हम लोग क्यों करते हैं। ओके, तो सबसे पहला इसका टॉपिक जो है रिलेटेड है गो ग्रीन से रिलेटेड है दोस्तों। गो ग्रीन हमेशा हमारे संसाधनों के बचाने के लिए बताता है, उसमें सिखाता है। तो आपको पता होगा दोस्तों कि जो भी हम PC, computer, laptop, phone use करते हैं वो सभी इलेक्ट्रॉनिक हैं और वो उनको चलने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों screen saver का यूज हम तभी करते हैं, सपोज that हम वर्किंग कंडीशन में हैं, हम यूजर के तौर पे कंप्यूटर के सामने काम कर रहे हैं और अचानक से हमको 10-15 मिनट का ब्रेक लेना पड़ गया दोस्तों, तो हम क्या करते हैं, screen saver अगर हमारे सिस्टम में अप्लाइड है तो हम नॉर्मल वे में उस सिस्टम पर से उठकर जा सकते हैं, क्योंकि जैसे हम वहां से जाएंगे, मैंने टाइम सेटअप किया था एक मिनट का, एक मिनट बाद ऑटोमेटिक आपका जो पीसी है वो स्लीप मोड में चला जाएगा, यानी कि screen saver मोड में चला जाएगा दोस्तों, ताकि screen saver मोड में जाने के बाद जैसे ही आपका पीसी का पावर जो फुल ले रहा था उसका उसका इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमिंग वोल्टेज सीधे उसके आधा हो जाता है, जिससे बिजली की काफी बचत होती है। और दूसरा इसका लगाने का रीजन ये है दोस्तों, हम लोग अट्रैक्टिव लुक के लिए भी लगाते हैं। तो आशा करता हूं कि आज का ये वीडियो जो screen saver से रिलेटेड था आपको समझ में आया होगा और आपने सीखा होगा कि how to apply screen saver, मतलब अपने पीसी लैपटॉप में screen saver को कैसे लगाते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।